बरसों पहले नंदनवन नाम का एक अरण्य हुआ करता था। उस जंगल के कई तरह के जानवरों में एक हाथी भी निवास किया करता था। पर ना जाने क्यों हाथी हमेशा दुखी रहा करता था।
जो इस पूरे जंगल में किसी को नहीं, ऐसी तकलीफें मुझे ही क्यों है? पर्याप्त भोजन नहीं मिलता, शरीर भी इतना भारी और कोई इतना मान भी नहीं देता।
ये सोचते हुए हाथी उदास हुए जा रहा था। आसपास देखो तो सभी जानवर मिलजुल कर रहा करते थे, हमेशा खुश दिखते थे।
ना जाने ये जानवर ऐसे कैसे खुश रह पाते हैं।
हाथी हमेशा यही सोचकर दुखी हुआ करता। एक दिन सोचते सोचते अनजाने में हाथी ने कौवे के अंडों को कुचल दिया। कौवे ने शेर के पास जाकर शिकायत की। शेर ने हाथी को बुलवाया।
वो मैंने देखा नहीं था। क्या नहीं देखा? शरीर इतना बढ़ा लिया, अकल नहीं बढ़ाई क्या?
ऐसे सभी जानवरों के सामने उसे डांट कर अपमानित किया।
ये मैं तुम्हें आखिरी बार चेतावनी दे रहा हूँ।
हाथी कुछ न कह पाया, चुपचाप वापस लौटा।
अनजाने में की हुई गलती के लिए इतना अपमान, सभी अल्प जीवों के सामने मुझे कितना कुछ कह दिया।
ये सोचते हुए हाथी नदी के पास गया।
पर्याप्त भोजन नहीं मिलता, ना मान मिलता है, फिर भला मैं क्यों जिंदा रहूं?
हाथी ये सोच रोने लगा। वहां एक छोटा सा खरगोश आया। वो खरगोश सुनहरे रंग में चमक रहा था। हे ऐरावत, क्यों रो रहे हो? तुम्हारी क्या समस्या है? बताओ, मैं पूरी करूंगा।
क्या कहा? तुम मेरी समस्या दूर करोगे? जोर से छींकूंगा तो मर जाओगे। तुम क्या मेरी समस्या दूर करोगे?
मेरे कद से मुझे कम न आंको, बताओ तुम्हारी क्या समस्या है? यूं भरोसा दिलाने पर हाथी ने उसे अपनी सारी बात बता दी। ओ, इतना दर्द मन में रखा है तुमने, इसीलिए खुदकुशी करने जा रहे थे?
हाँ।
अच्छा, तो मैं तुम्हें एक शक्ति देता हूँ। उस शक्ति की सहायता से एक पूरा दिन तुम अपने सामने वाले के मन की बात जान सकते हो। इसके बाद भी अगर तुम मरना चाहो तो मैं बिना किसी तकलीफ के तुम्हें मरने का वर दूंगा।
खरगोश का कहना हाथी ने मान लिया। हाथी फिर से जंगल में चला गया। सभी जानवरों को अच्छे से परखने लगा। एक हिरण खुशी से घास चरती दिखाई दी। ना जाने कब बाघ आ जाए, ठीक से पेट भर खा भी नहीं सकती। हे भगवान, बस देखना कहीं से बाघ ना आ जाए। इस तरह हिरण डरते हुए चल रही थी, पर उसके चेहरे से वो खुश दिख रही थी। कुछ दूर जाने पर उसे शेर दिखाई दिया।
मैं इस जंगल का राजा हूँ। किसी को किसी तरह की तकलीफ ना रहे इसकी जिम्मेदारी है मुझ पर। मैं किसी जानवर का शिकार नहीं कर सकता। दो दिन बीत गए आहार के बिना।
ऐसे वो सोच रहा था, पर चेहरे से वो गंभीर नजर आ रहा था। फिर हाथी को वो कौवा दिखाई दी जिसके अंडों को हाथी ने कुचला था। वो दुखी होकर रो रही थी, पर ऊपर से वो हंस रही थी।
अधिकार के होने पर भी दुखी है, खूबसूरती के होने पर भी डर है। मेरे अनजाने में ही सही किए हुए उस गलती की वजह से एक माँ की गोद सूनी पड़ गई। इतना बलाढ्य शरीर, इतने अनुभव होने के बावजूद भी मैं क्यों जान देने जा रहा था।
हाथी ने अपना मन बदला। यही बात बताने वो खरगोश के पास गया, पर खरगोश कहीं दिखाई नहीं दिया। बहुत ढूंढा पर दिखाई नहीं दिया।
मैं जान गया कि वो खरगोश कौन था।
हाथी ने समझ लिया था। उस दिन के बाद चाहे जो भी तकलीफें मुश्किलें आती, उसका डट कर धैर्य से सामना करने लगा था हाथी। उसने कौवे से माफी मांगी। अब हाथी जंगल में खुशी से रहने लगा। जरूरत पड़ने पर साथी जानवरों की सहायता करता और शांति से अपना जीवन बिता रहा था। जादुई कबूतर। सदियों पहले एक खूबसूरत जंगल में एक गधी रहा करती थी। उस गधी के दो बच्चे थे। उन दोनों बच्चे गधों को माँ गधी बहुत लाड़ प्यार से पाला करती थी। गधी का मित्र घोड़ा एक दिन गधी से मिलने आया।
क्या हुआ गधी जी, पूरा जंगल तुम्हारी ही बातें कर रहा है। सुना है अपने बच्चों को बहुत लाडों से पाल रही हो, उनको कोई तकलीफ होने नहीं देती।
हम उन्हीं के लिए तो तकलीफ झेलते हैं, फिर भला उनको तकलीफ क्यों देना?
ऐसे अपने दोस्तों से बड़े गर्व से बात किया करती थी। कुछ बरस बीत गए। मादा गधी की अब उम्र हो रही थी। आहार के लिए पहले जैसी मेहनत नहीं कर पा रही थी। उसके दोनों बच्चों पर आहार लाने की जिम्मेदारी आ गई, पर उन दोनों को आहार लाने की आदत नहीं होने के कारण दोनों बहुत कम आहार ला पा रहे थे। वो उनके लिए ही पर्याप्त नहीं होता था, इसलिए माँ गधी के लिए बचता नहीं था।
सुनो बच्चों, भूख लगी है, कुछ खाने के लिए दे दो।
माँ, ये आहार तो हमारे लिए ही काफी नहीं पड़ रहा, आपको कहाँ से देंगे?
माँ, आपको भोजन देना हमसे नहीं होगा।
ऐसे उन दोनों ने साफ साफ कह दिया। उन दोनों की बातों से गधी को बहुत दुख हुआ। अगले दिन जब वे दोनों गधे आहार की तलाश में बाहर निकले, तब माँ गधी घर से निकलकर नदी के पास गई।
बच्चों के पैरों में कांटा भी चुभता था तो मेरे कलेजे में तीर चल जाता था, पर आज मैं ही उनके लिए बोझ बन गई हूँ। उन पर बोझ बनने से तो अच्छा है मैं अपने आप को खत्म कर दूं।
ये सोचकर वो नदी में कूदने ही वाली थी कि कहीं से रुक जाओ गधी जी ऐसी आवाज सुनाई दी। माँ गधी ने पीछे मुड़कर देखा, वहां तीन जादुई कबूतर थी। वे तीनों साधारण रंग में ना होकर रंगीन चमकती हुई दिख रही थी। गधी उन्हें देखकर चौंक गई।
अ, कौन हो तुम?
हम जादुई कबूतर हैं। हम इस जंगल में रहने वाले जानवर या पक्षियों को किसी भी तरह की समस्या ना हो, इसका ध्यान रखते हैं। बताओ तुम्हारी क्या समस्या है? माँ गधी ने अपनी सारी बात उन तीनों को बता दी। ओहो, तो माँ के लिए आहार लाने में इनको इतनी तकलीफ हो रही है। तुम चिंता मत करो, इनको हम सबक सिखाकर छोड़ेंगे।
हाँ, पर मेरे बच्चों को कुछ होगा तो नहीं ना?
ये होती है माँ, चिंता मत करो, कुछ नहीं होगा। ये कहकर तीनों कबूतरों ने अपना जादू करना शुरू किया। माँ गधी चकित होकर देखने लगी। उन जादुई कबूतरों के जादू से दोनों गधों को पीठ का असहनीय दर्द होने लगा। दोनों कराहते हुए माँ माँ पुकारते हुए उसे ढूंढने लगे।
माँ, हड्डी टूट जाए इतना दर्द हो रहा है माँ। माँ, सर फटा जा रहा है माँ, सह नहीं पा रहा।
यूं दोनों रोते हुए अपने माँ के पास आए।
हे जादुई कबूतरों, मैं अपने बच्चों का दर्द नहीं देख सकती, उन्हें इस दर्द से मुक्त कर दो।
माँ की विनती करने पर उन दोनों गधों का दर्द कम हो गया। गधे अब शांत हुए थे। दो पल के लिए भी पीठ के दर्द को सह नहीं पाए ना, पर माँ उस दर्द को नौ महीने खुशी से झेल लेती है। ऐसी माँ को बेघर किया तुमने। माँ अपने स्वस्थ बढ़ते बच्चों को देखकर फूले नहीं समाती और तुम हो कि उसे किनारा कर देते हो। उसको खिला पाना तुम्हें बोझ लग रहा है। बुद्धि तेज करने के लिए मनुष्य गधे का दूध पीते हैं, पर यहाँ तुम खुद मनुष्यों की तरह माँ को दुत्कार रहे थे। तुम में थोड़ी भी शर्म है? कबूतरों के ऐसा कहने पर दोनों गधों को अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने जादुई कबूतरों से माफी मांगी। उस दिन से अपनी माँ का पूरा ध्यान रखने लगे। अपने बच्चों में आए इस बदलाव के लिए माँ उन तीन जादुई कबूतरों का मन ही मन आभार मानने लगी।